Hello guys, I am Rikki and you are most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. जैसा कि आज हम लोग फिजिक्स देखेंगे और फिजिक्स में जो है कुछ चीज़ें हैं जिसको हम लोग समझने वाले हैं। आज गलनांक, हिमांक, क्वथनांक, है ना, वाष्पन और संघनन, इन पांचों पर बात होगी और इसी पांचों को लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। इसको ढंग से समझेंगे कि वाष्पन क्या होता है, क्वथनांक क्या होता है, संघनन क्या होता है, इन चीजों को ढंग से समझेंगे। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है गलनांक, कि गलनांक क्या होता है या गलनांक किसे कहते हैं। तो गलनांक का definition मूल रूप से तो बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन आप अगर सीधा आप जाने जानना चाहें गलनांक क्या है तो एक बात समझिए कि एक निश, किसी निश्चित ताप पर, है ना, किसी निश्चित ताप पर किसी ठोस का द्रव में बदलना गलन कहलाती है और जिस निश्चित ताप पर वह ठोस द्रव्य में कन्वर्ट होता है उस ताप को गलनांक कहते हैं। अर्थात यह क्या हो गया, Melting point क्या हो गया कि जिस ताप पर कोई ठोस, मान लीजिए कि यह कोई ठोस है या जिस ये कोई आइस है, आइस के फॉर्म में है, अगर यह यह जिस जिस टेम्परेचर पर, किसी निश्चित टेम्परेचर पर यह क्या हो जाएगी, यह लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी और यह लिक्विड में कन्वर्ट होना क्या कहलाती है, गलन कहलाती है। और जिस टेम्परेचर पर यह लिक्विड में, मान लीजिए कुछ भी टेम्परेचर होगा, जिस टेम्परेचर पर यह लिक्विड में कन्वर्ट हुआ उस टेम्परेचर को हम लोग क्या कहेंगे, गलनांक कहेंगे। अर्थात उस टेम्परेचर को क्या कहेंगे, Melting point कहेंगे। या आप देसी भाषा में समझ सकते हैं, जिस पर, जिस टेम्परेचर पर कोई पदार्थ गलना स्टार्ट कर दे, यह जैसे मान लीजिए आइस के संदर्भ में बात करें, आइस और वाटर के रूप में, तो यह क्या होता है, जो एक टेम्परेचर है जिससे क्या होती है, आइस जो है कन्वर्ट हो जाती है किसमें, वाटर में, और इसी टेम्परेचर को हम लोग क्या बोलते हैं, गलनांक बोलते हैं। अर्थात हम लोग क्या बोलते हैं, Melting point बोलते हैं। तो यह हो गई। अब दूसरा अगर बात करें हिमांक की, हिमांक क्या हुआ, तो हिमांक का अर्थ हुआ कि यह जैसे मान लीजिए freezing point, इसमें क्या होगा कि किसी निश्चित ताप पर, है ना, कि, किसी निश्चित ताप पर किसी द्रव का ठोस के रूप में परिवर्तित हो जाना क्या कहलाती है, हिमीकरण कहलाती है। और इस जिस टेम्परेचर पर वह हिम के रूप में होती है वह उसका हिमांक कहलाता है, अर्थात वह उसका freezing point कहलाता है। तो आइए इसको देखते हैं। freezing point अर्थात जिस पर, जैसे मान लीजिए अब वाटर से हम आइस में आ जाएं तो यह क्या हो जाएगा, यह जब वाटर को फ्रीज करेंगे, अर्थात इसको जब हम रख दें फ्रिज में, तो ये क्या हो जाएगा, फिर आइस में कन्वर्ट हो जाएगी। तो जिस टेम्परेचर पर वाटर फिर जो है आइस में हो जाएगा वह क्या कहलाएगा, हिमांक कहलाएगा। अर्थात जिस टेम्परेचर पर पानी पुनः आपका जो है बर्फ के रूप में आ जाए वह टेम्परेचर क्या कहलाएगा आपका, वह कहलाएगा हिमांक अर्थात freezing point. तो जिस निश्चित ताप पर कोई लिक्विड अपने ठोस अवस्था में आ जाए तो इस यह ठोस अवस्था में आने की क्रिया जो है हिमीकरण कहलाती है। लेकिन जिस टेम्परेचर पर वह जम जाती है अर्थात जमना स्टार्ट आरंभ कर देती है वह उसका freezing point कहलाता है, अर्थात उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हिमांक बोलते हैं। तो यह गलनांक और हिमांक, इस इन दोनों को आपने देखा। गलनांक है जो ठोस से द्रव में परिवर्तित होगा और हिमांक है जो द्रव से ठोस में, अर्थात द्रव से लिक्विड से, जैसे आइस से वाटर, ये तो हो जाएगा आपका केस गलनांक का, और वाटर से जब पुनः से जिस टेम्परेचर से वाटर से आइस में कन्वर्ट होगा वह टेम्परेचर क्या कहलाएगा, वह कहलाएगा हिमांक, अर्थात आपका Freezing Point कहलाएगा। अब देसी भाषा में समझिए, जितना पर जिस टेम्परेचर पर कोई चीज फ्रीज होना स्टार्ट हो जाए, अर्थात जमना स्टार्ट हो जाए, वो टेम्परेचर उसकी क्या होती है, वह उसकी Freezing Point होती है, अर्थात वह उसका हिमांक बिंदु होता है, वह उसका हिमांक होता है, जिस पर कि हिमीकरण स्टार्ट हो जाए। हिमांक का अर्थ क्या हुआ, हिम मतलब बर्फ होता है, अंक मतलब हिम मतलब जमना होता है और अंक मतलब जानते ही हैं, हिम जोड़ अंक बराबर हिमांक होता है। तो यहां पर जिस पर जिस टेम्परेचर पर कोई भी लिक्विड जो है सॉलिड के रूप में या ठोस के रूप में आना आरंभ कर दे, वह टेम्परेचर उसका हिमांक कहलाता है। अब है क्वथनांक, तीसरा क्या है, क्वथनांक। तो यह इसमें सेम चीज होगा, यह द्रव्य से वाष्प में होगा। अब देखिए द्रव से वाष्प में, इसमें क्या होगा कि जिस निश्चित ताप पर कोई भी द्रव, कोई भी लिक्विड वाष्प में कन्वर्ट होना स्टार्ट कर दे, वह उसका वाष्पन कहलाता है। लेकिन जिस टेम्परेचर पर वाष्पन आरंभ होता है उसको हम लोग वाष्पीकरण बोलते हैं, अर्थात सॉरी उसको हम लोग क्वथनांक बोलते हैं, अर्थात Boilling Point बोलते हैं। अगर हम पानी के संदर्भ में बात करें तो वाटर की जो Boilling Point होती है वो 100 डिग्री सेल्सियस होती है। 100 डिग्री सेल्सियस पर जो है पानी आपका जो है गैस के रूप में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है, अर्थात यह जो है गैस के रूप में होने लगता है। अगर आप उसको हीट करें तो 100 डिग्री सेल्सियस, यह जो हुआ तो यह लिक्विड से सीधा किस फॉर्म में हो गया, गैस के फॉर्म में। तो लिक्विड से गैस के फॉर्म में जिस टेम्परेचर से यह होना स्टार्ट होगा उस टेम्परेचर को हम लोग क्वथनांक कहेंगे, अर्थात Boilling Point कहेंगे। या समझिए देसी भाषा में कि जिस टेम्परेचर पर कोई लिक्विड जो है बॉयल होना स्टार्ट हो जाए, बॉयल होना स्टार्ट होगा तो वो गैस में चेंज होना भी शुरू कर देगा। तो जिस टेम्परेचर पर कोई भी लिक्विड गैस में कन्वर्ट होना शुरू कर दे वह उसके लिए क्या कहलाती है, तो वह उसकी Boilling Point कहलाती है, जिससे कि आप इसका नाम से भी सोच सकते हैं Boilling Point, जिस पर कि कोई बॉयल होना स्टार्ट कर दे या फिर जो लिक्विड है वह गैस की अवस्था में आना आरंभ कर दे। या फिर definition में देखें तो किसी निश्चित ताप पर, है ना, किसी निश्चित ताप पर जब द्रव वाष्प में परिवर्तन होने लगे तो यह जो वाष्प में परिवर्तित होने की टेम्परेचर है जिस पर कि वह बॉयल होना शुरू कर दे, तो वह उसी निश्चित ताप को हम लोग उस टेम्परेचर को क्या कहेंगे, Boilling Point कहेंगे। और यह जैसे जल के जल के संदर्भ में कितनी है, तो 100 डिग्री सेल्सियस है। ऐसा कहा जाता है कि जैसे मान लीजिए बर्फ है, फिर इसको कन्वर्ट करेंगे तो यह हो जाएगा लिक्विड में, और फिर जब इसको कन्वर्ट करेंगे तो यह हो जाएगा गैस में। तो यह जो लिक्विड टू गैस है, यहां से अगर वाटर के संदर्भ में बात करें बात करें तो ये 100 डिग्री सी पर यह यहां से फिर जो है गैस होना आरंभ हो जाएगा, और इसी को हम लोग क्या कहेंगे, पानी का क्वथनांक, अर्थात इसको क्या बोलेंगे, पानी की Boilling Point. चलिए Boilling Point भी हो गया। अब आगे देखते हैं, चौथा है वाष्पन, है ना, Evaporation, है ना, Evaporation अर्थात वाष्पन। वाष्पन में क्या होगी, यह द्रव से अब गैस में कन्वर्ट होगी।
है ना, यदि किसी निश्चित ताप पर कोई द्रव, है ना, गैस अवस्था में चेंज होने लगे तो इसको वाष्पन कहते हैं और वाष्पन कहते हैं। और जिस टेम्परेचर पर यह वाष्पन हो रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Evaporation कहते हैं। अर्थात कि द्रव से गैस में कन्वर्ट होने की जो टेम्परेचर होती है वह वह न्यूनतम टेम्परेचर जिससे कि वह द्रव से किस में, द्रव से गैस की अवस्था में कन्वर्ट होना शुरू हो जाए, वह क्या कहलाता है, वाष्पन कहलाता है, अर्थात Evaporation कहलाता है। तो Evaporation में क्या होगा, वह जो जो जिस फॉर्म में होगी, जैसे लिक्विड फॉर्म में है तो लिक्विड से गैस में, लिक्विड से गैस में कन्वर्ट जिस टेम्परेचर पर होना स्टार्ट होगा वह उसका क्या कहलाएगा, Evaporation कहलाएगा, Evaporation कहलाएगा। अब है संघनन। संघनन का एक संघनन भी आप अगर समझें तो अगर कोई निश, वह निश्चित ताप जिस पर कोई भी वाष्प, है ना, जिस पर कोई भी वाष्प लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, अगर कोई भी वाष्प लिक्विड में कन्वर्ट होना जिस टेम्परेचर पर स्टार्ट कर देगी वह उसका वह उसको वह उसका क्या कहलाती है, संघनन कहलाती है। अर्थात उस टेम्परेचर को Condensation कहेंगे, संघनन कहेंगे। अब देखिए, जैसे मान लीजिए अगर संघनन को समझना है तो इस रूप में भी आप समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक गिलास पानी है, तो अगर यह जो एक गिलास पानी है, अगर आप इसको पूरा ठंड पूरा फ्रिज से निकाल के दें तो आप पाएंगे कि यह जो ग्लास की जो दीवार है, जो दीवार है, वाल है इसकी जो साइड की, इसमें हल्का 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 जैसे ही पानी आप ठंडा पानी डालते हैं तो इसके साइड में जो है यह आप छोटे छोटे बूंदों के रूप में पानी को देख पाते हैं। यह संघनन का प्रोसेस है, यह संघनन की प्रक्रिया है, इसको Condensation कहते हैं। यह क्या हुआ, यह इतना फ्रीज हो गया कि जो वायुमंडल में जो भी वाष्प था पानी का वह इस इस ठंडे होने की, यह फ्रीज पॉइंट, इसका इसका जो Freezing point कम होने के कारण जो वाष्प में, हवाओं में जो आर्द्रता थी वह इसके संपर्क में आकर के ये वाटर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। कभी कभी हमको लगता है कि अंदर वाला पानी ही बाहर है, ऐसा बात नहीं है। यह पानी जो यहाँ जो आपके इसकी दीवार पर देख रहे हैं, यह वातावरण के वातावरण में जो आर्द्रता के कारण पानी है वह है, और यह ठंडे, यह जो पूरा इसकी जो टेम्परेचर लो है इसके संसर्ग में आने के कारण क्या हो गई, ये वातावरण में जो पहले से नमी थी वो पानी के रूप में हो जाती है, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, संघनन बोलते हैं। हम कहते हैं कि यहाँ पर पानी संघनित हो गई है। तो मतलब कहने का क्या है, जो वाष्प था, जैसे मान लीजिए ग्लास के संदर्भ में ही यहाँ पर अब वाष्प अगर यदि है और इसमें ठंडा पानी डाल देते हैं तो ये वाष्प ही इस ठंडे के संपर्क में आकर के ये वाटर बन जाती है, अर्थात छोटे छोटे पानी की बूंदों में कन्वर्ट हो जाती है, और हम लोग उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं संघनन, अर्थात Condensation. तो हमको लगता है कि इस छोटी सी वीडियो में आपने गलनांक, हिमांक, क्वथनांक, वाष्पन और संघनन को अच्छे तरह से समझा होगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। Thank you.